नमस्कार दोस्तों, रेसिपीज World में हम आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं।
दोस्तों, ये नारियल की वास्तव में ऐसी recipe है जो ज़ुबान पे जाकर सीधे दिल को छू जाती है। मतलब इतनी ज़्यादा टेस्टी लगती है ना कि बाकी सारे मीठे की स्वाद जो है ना इसके सामने बिल्कुल फेल है। और ये बनाने में बहुत जल्दी बन जाती है, बहुत कम सामानों में और कम समय में लग बन जाती है। तो चलिए इसकी recipe शुरू करते हैं। तो देखिए, हमने एक पैन जो है गैस पे लो मीडियम में रख लिया है और ये हमने मलाई लिया है, मलाई मिक्स्ड उस मिल्क है। ये हमने दो लीटर दूध को उबाला, उसमें से जो मलाई निकला ना उसको दूध में मिलाकर हमने पैन में डाल दिया। और अब हम इसमें मिल्क पाउडर डालेंगे। तो वन टेबल स्पून भर के हम इसमें मिल्क पाउडर डाले हैं, जो कि 25 ग्राम जितना है। और अब हम इसको एकदम बढ़िया से इस तरह से मिक्स कर लेंगे। दोस्तों, इसमें अगर लम्स पड़ जाते हैं ना तो भी कोई दिक्कत नहीं है। बाद में क्या है, ये ऐसे चलाते हुए जो है ना पूरी तरह से मिक्स हो ही जाता है। तो इसको इस तरह से मिक्स करते रहेंगे। और अब गैस का फ्लेम को हम थोड़ा सा मीडियम कर लेंगे। और ये शुगर हमने लिया है, लगभग 40 ग्राम जितना है। अगर आपको शुगर पसंद ना हो तो मिश्री डाल सकते हैं। और इसमें हम केसर डाल दिए। एक केसर से जो है बहुत ही बढ़िया सुनहरा कलर आता है और इसका फ्लेवर भी बहुत बढ़िया लगता है। क्योंकि हम कोकोनट डेजर्ट बना रहे हैं तो हम वन टेबल स्पून भर के कोकोनट जो है क्रश करके लिए हैं। बिल्कुल फ्रेश नारियल को हमने क्रश किया था, इसको हम इसमें इस तरह से डाल दिए हैं। तो देखिए, इसको इस तरह से चलाते रहना है। इसकी कंसिस्टेंसी जो है ना बहुत जल्दी गाढ़ी गाढ़ी सी हो जाती है क्योंकि हमने इसमें मिल्क पाउडर डाला है। तो इसको इस तरह से हम चलाते रहेंगे। इसको हमें बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है। गैस को हमने मीडियम फ्लेम में ही रखा है। तो ये देखिए, अब इसी कंसिस्टेंसी में हम इसे बंद कर देंगे। गैस को हमने बंद कर दिया है और ये हमने मोल्ड जैसा एक प्लास्टिक का बाउल शेप का लिया है, इसमें हम घी जो है स्प्रेड कर दिए हैं। और अब हम इसमें कोकोनट डेजर्ट बनाने के लिए उसमें डाल दिए हैं और इसको लगभग पंद्रह मिनट ठंडा होने देंगे। तो देखिए, पंद्रह मिनट ठंडा हो गया है, लगभग जम सा गया है। तो हम इसे आपको निकाल कर दिखाते हैं। तो देखिए, पहले तो इसका प्लेट को हम हटा लेंगे, इसको शेप में ले आएंगे और इसको इस तरह से ये देखिए। और अब हम इसमें क्रश किया हुआ कोकोनट जो है इसको गार्निश करने के लिए लिए हैं। पिस्ता बादाम डालेंगे। ये हमने काजू पिस्ता बादाम जो है इसकी गार्निशिंग के लिए लिया है। तो देखा ना दोस्तों, बहुत जल्दी ही ये recipe जो है कोकोनट डेजर्ट की बन के तैयार हो जाती है और बहुत ही ईजिली बन जाती है। अब खाने में इसका स्वाद जो है ना बिल्कुल लाजवाब ही होता है। तो आपको हमारी recipe कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो मिलते हैं ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।